नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि लोगों ने जैसे तैसे करके साल 2020 को झेला, लेकिन साल 2021 में भी आज भी दुनिया के बहुत से देशों में कोरोना महामारी अपना रूप दिखा रही है और दुनिया के बहुत से देशों में आज भी लॉकडाउन लगा हुआ है। लेकिन इस महामारी के बीच में ऑस्ट्रेलिया से एक वीडियो आया है जिसे देख करके लोग बहुत ज़्यादा हैरान हैं और इस वीडियो को लेकर के लोगों के मन में कई तरह के सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया से आए इस वीडियो में चूहों की बारिश को साफ तौर पर देखा जा सकता है। चूहों की इस प्रकार से आसमान से होती बारिश को देख करके लोग काफ़ी डर गए हैं और इस बात को जानना चाहते हैं कि आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है। जहां पर एक और ऑस्ट्रेलिया कोरोना महामारी का सामना कर रहा है, तो वहीं पर ऑस्ट्रेलिया में दूसरी महामारी भी बहुत तेज़ी से अपना पैर पसार रही है। बीते कुछ समय से ऑस्ट्रेलिया के अंदर बिब्लिकल फ्लैग का प्रकोप देखा जा रहा है। आप सब लोग इस बात को तो बहुत अच्छे से जानते ही होंगे कि फ्लैग चूहों के द्वारा फैलता है। चूहों की बारिश का ये वीडियो ऑस्ट्रेलिया के है, जिसे एबीसी की जर्नलिस्ट लूसी ठाकरे ने शेयर किया है। वीडियो में इस बात को साफ तौर पर देखा जा सकता है कि आसमान से किस प्रकार से चूहों की बारिश हो रही है। ये सभी चूहे एक स्टोरेज में छिपे हुए थे और जब स्टोरेज की साफ सफाई की गई तब उन स्टोरेज से इतनी बड़ी संख्या में चूहे निकलने लगे। किसान मैदान में अपने अनाजों की सफाई कर रहे थे, जिस दौरान ये चूहे उन्हीं अनाजों के स्टोर में से निकलने लगे। चूहों की इतनी बड़ी मात्रा को देख करके सभी लोग बहुत ज़्यादा हैरान हो गए। जहां पर एक और ऑस्ट्रेलिया कोरोना महामारी से लड़ रहा है, तो वहीं पर धीरे-धीरे ऑस्ट्रेलिया में बिब्लिकल फ्लैग भी अपना रूप दिखा रहा है, जिसे लेकर के वहां पर स्थानीय लोग बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। किसानों ने इस बात को कहा है कि उन्होंने सरकार का रुख इस ओर किया है। उन्होंने सरकार से इस बात को कहा है कि एक तो चूहे अनाज की बर्बादी करते हैं और साथ ही साथ ये कई प्रकार की बीमारियों को भी जन्म देते हैं, जिसके कारण से सरकार को तुरंत इस ओर ध्यान देना चाहिए। सरकार ने भी इस बात को कहा है कि वो चूहों को कंट्रोल करने के लिए बहुत जल्दी कोई स्ट्रिक्ट एक्शन ले सकती है। इस प्रकार आज चीनी वायरस ने पूरी दुनिया को परेशान कर रखा है और पूरी दुनिया में कोहराम मचा रखा है। ठीक इसी प्रकार से आज से पहले भी चीनी चूहों ने एक बार पूरी दुनिया में फ्लैग की बीमारी फैलाई थी और इस बीमारी से ना जाने कितने ही लोगों की मौत हुई थी। ऐसा कहा जाता है कि चीन में अकेले ही फ्लैग से मरने वाले लोगों की संख्या लगभग 25 लाख से भी ज़्यादा थी, जबकि पूरी दुनिया में ये आंकड़ा बहुत ज़्यादा था। कोरोना वायरस के मुकाबले फ्लैग को बहुत ज़्यादा खतरनाक माना जाता है, क्योंकि फ्लैग चूहों के द्वारा फैलता है और चूहों को पकड़ना या इन्हें कंट्रोल करना अपने आप में काफ़ी चुनौती भरा होता है। दोस्तों, आप लोगों का फ्लैग को लेकर के क्या सोचना है, आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आज पूरी दुनिया महामारी, त्रासदी और कई प्रकार की आपदाओं का सामना कर रही है। ऐसे में इस बात को कह पाना काफ़ी मुश्किल है कि आने वाले दौर में इंसानों को क्या-क्या देखना पड़ जाए। दोस्तों, आप लोगों का आज के समय के बारे में क्या कहना है, आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही।